हेलो गाईज, वेलकम टो माई चैनल, आज हम बनेंगे पत्ता कोबी की सब्जी वो भी एकदम खिली-खिली, अक्सर क्या होता है हम इसमें पहले टमाटर डाल देते हैं, जिससे ना तो सब्जी खिली-खिली बनती है ना है उसका कलर अच्छा आता है, आपको इस सब्जी में टमाटर कप डालने हैं, यह मैं आपको वीडियो में लास्ट में बताऊंगी, आप मेरी वीडियो लास्ट तक जरूर देखना, पत्ता को भी की सब्जी बनाने के लिए लेंगे, एक कड़ाई में चार चमच ओयल, यहां मैंने मस्टर ओयल का यूज किया है, आप अपने तक हो हलका सा भून लिया है, यहां पर मैंने दो प्याज को अरफली काट लिया है, आप चाहे कैसे भी काट सकते हो, अब इसे डाल देंगे, और इसे हलका ब्राउन होने तक भून लेंगे, प्याज भी हमारे हलके ब्राउन हो चुके हैं, यह देखिए कितना अच्छा कलर यहां पर मैंने 6-7 लहसुन कीकलियों को बारिक बारिक काट लिया है, डालेंगे बारिक कटा लहसुन और यहां पर मैंने 2 हरी मिर्च को लंबा लंबा काट लिया है, आप चाहे तो बारिक बारिक काट कर भी डाल सकते हैं, डालेंगे हल्दी पाउडर, मसालों को अच्छे स तोड़ी सी मटर अब इसे मिक्स कर देंगे डालेंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार नमक को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढ़क कर इसे 2-3 मिंट के लिए पकाएंगे और बीच में इसे चलाते रहेंगे प्लेम को मीडियम रखेंगे और अब इसे बीच में एक बार अच्छे से चला लेते हैं और अब इसे ढखक कर फिर से पकने के लिए छोड़ देंगे यहाँ पर 2-3 मिंट हो चुकी हैं अब यहाँ डालेंगे पत्ता गोबी पत्ता गोबी को हमने इस तरह से बारी बारी काट लिया है अब इसे सबजी में डाल देंगे इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब यहाँ पर हम कोई भी मसाला नहीं डालेंगे इसे मेडियम फ्लेम पर इसी तरह सबजीों के पकने तक पका लेंगे और बीच में चलाते रहेंगे यह देखे देरे देरे पत्ता गोवी कम होती जा रही है अब इसे थोड़ी देर और पकाएंगे यह देखे थोड़ी देर के बाद यहाँ पर चेक करके देखते हैं आलू भी पक गए हैं और मटर भी अच्छे से यहाँ इन सब्जियों को और गोवी को पकने में 5-7 मिन्ट लगी है अब डालेंगे यहाँ अपने बेसिक से मसाले धनिया पाउडर काली मेच गरम मसाला लाल मेच और इसमें खटास के लिए डालेंगे आमचूर पाउडर क्योंकि यहाँ पर हम टमाटर नहीं डाल रहे हैं अब इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इसे हम सिर्फ 2 मिन्ट के लिए ही पकाएंगे सब्जी को हमने 2 मिन्ट के लिए पका लिया है अगर आप टमाटर खाना पसंद करते हो तो आप यहाँ पर एक टमाटर को बारी बारी काट कर एड़ कर सकते हो और इसे 1 मिन्ट के लिए पका लें अब यह डालेंगे कसूरी मेथी इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और फ्लेम को ओफ कर देंगे यह देखिए पत्ता गोबी की एकदम खिली खिली सबजी बनकर तयार है आप इसे जरूर बनाए और मुझे कमेंट करके जरूर बताएं आपको म फिर वीडियो कैसी लगी और मेरे चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूले फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ बाई